कुटियां में जीवन गुजारने वारी मेरी आधिवासी मां सबरी सबरी का ध्यान आते ही अप्रफेम विश्वाज जागूत होता है आज सबरी तो से कहते राम आएंगे ओ बिरहा के सौपरवत पिगले फेर गुराई तब तुम आए तो नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बाफिर से स्वागत है मेरे नए ब्लॉग में एक नए एपिसोड के लिए और ब्लॉग अगर अच्छा लगेगा गाई तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करके दो से हमारे चैनल को दीजिया गठे सारा असिरवात और शेयर भी कर दिए आपने कि प्रतान मंत्री जी ने हमारे स्री राम लला का प्रांपतिस्था के बाद अभी भासर दिया और उसमें सब्री माता के बारे में कुछ बताया है तो सब्री माता के बारे में हमने सूछा कि फिर ठोड़ा सा डिटेल वीडियो बना दिया जा तो इसके बारे में जानकारी आपकर साथ शेयर कर लिया विस्यूर्षा कर लिया तो सब्री माता एक भील राज-कुमारी थी इनके पिता का नाम अज और माता का नाम इंदूमादी था ये बच्पन में इनका दो नाम थे एक श्रमड़ी के नाम से जाने जाती थी और फिर सबरी दोनों नाम थे इनके तो आप सब भी दोनों नाम उसे परिचित होंगे तो सबरी माता जो है बच्पन से ही बहुत दयालू किसम की थी जब वो बच्पन में खेली, धीरे-धीरे बड़ी हुई और उनको पक्षियों से बात करने की कला सीख गई पस्वों से बात करने की कला सीख गई तो क्या होता जब बड़ी हो जाती हैं तो उनके पिता और माता दुनों उनकी विवा के लिए सोचने लगते हैं और एक दिन उनका विवाह तै कर देते हैं और इसी विवाह की स्मिंखला में जैसे आपको पता है कि पहले पसुऊं की बली दी जाती थी और उसके लिए क्या करते हैं कि राजा आज जो हैं धेर सारे अपने बाड़े में पसुओं को पक्षियों के गठा करने लगते हैं और यह चीज लेकिन नहीं पता होता सब्री माता को सब्री माता एक दिन अपनी मा से पूछ पढ़ती है कि मा अपने बाड़े में इतने धेर सारे आजकल पसुपक्षी क्य जाए जारे हैं और इनकी पहले पसुपली दी जाएगी इसके बाड सबको प्रशाद के रूप में खिलाया जाएगा पार्टी होगी फिर तो यह इस बात से बहुत दुखी हो जाती हैं सब्री माता सब्री माता फिर सोचती हैं कि मतलब इन पसुओं को बचाने का रास्ता एक ही रास्ता उनको समझ में आता है कि वो यहां से भाग जाए तो उनकी शादी नहीं होगी, शादी नहीं होगी तो बली नहीं होगी, तो वो करती क्या है कि रात को जब सब लोग सो जाते हैं, बाड़े में गुस्ती हैं, बाड़े की सारी दर्वादे कोल देती हैं, और सार बागते भागते वह जंगल में पहुझती है तो मा क्या काम था कि सब्री माता सुभर सुभर डेली रिशियों के सामने फूल रख देना सफाई कर देना यह सब करती थी लेकिन एक दिन महां पर पकड़ी जाती है क्योंकि रिशिमुनियों को लगता था कि हमारे कुटिया का य माता को रंगी हाथों फकड़ लेते हैं काम करते हैं फिर पूछा जाता है फिर क्या हुआ कि माता से बोलते हैं कि भाई इनको आप पहुचा दिया जाए राजमहल तो लेकिन सब्री माता बोलती है नहीं मैं तो राजमहल नहीं जाओंगी अब यही रहूंगी आप रहों के और फिर क्या होता है कि मतंग रिशी के साथ ही रहने लगती है मां उनकी सिवा इतनी ज्यादा करती है कि वो उनसे प्रस्वन हो आखरी आखरी चड़ों में मतंग रिशी बोलते हैं कि मेरा जाने का समय आ गया है पुत्री तो यह काफी डर जाती है काफी मतलब दुखी हो जात के लिए आपका ख्याल लखने के लिए प्रभु स्री राम जरूर आएंगे आपके पास हो पूछती है स्री राम कौन है और मैं कैसे पहचानूंगे तो क्या तर मतंग रिशी बोलते हैं कि आपको पहचानने के जरूरत नहीं पड़ेगी आपको वो खुद ही पहचान जाएंगे और आपके पास चल के आएंगे आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है यह बोल के वो अपना प्राण द्याग देते हैं धीरे धीरे दिन बीठते है डेली सुबर सब्री माता अपने कुटिया को साफ करती फूलों से सुसजित करती फलों नए फल ले आती डेली और उनको मतलब कि इस इंतजार में कि हमारे स्री राम आएंगे डेली यही रूटीन था उनका करती रहती इसका बहुत लंबा इंतजार करना पड़ा मा को तो इसी भाव से इसी तलीनता से डेली काम रूटीन का काम लोग उनको सब्चते हैं कि यह पागल हो गई हैं तो सब्री माता लेकिन फिर किसी की परवाह सबंदा है अपने राम भक्ति में स्कार में है के क्योंकि लिए तो कि कुछ इंप होता हुग आपको एक दिन शुनिश्त मिल जाएगा तो एक दिन राम और लक्षमन आ जाते हैं कुटिया तक उनके उनको देख के वो भाव विभूर हो जाती है और उनके चरणों से लिपड़ जाती है और मा बोल पड़ती हैं कि मतंग रिशी ने बताया था कि आप जरूर आएंगे और आप आगए तो इस निश्चल प्रेम और इस सब को देख के श्री राम जी उनको उठाते हैं बोलते हैं मा आपने इतने प्यार सी बुलाया है तो आएंगे तो जरूर तो उस मा के और जो सबस्ट निभाते हुए वो जो भी जिद्ङू की सेवा करती हैं और तो लोगों के चरण पखाने के बात क्या करती है उनको एक एक बीर चक के फिर स्री राम जी को देती तो चके हुए बेर को लक्ष्मन जी थोड़ा सा वह सब देंके मतंब चक्राबर दे रहीं हैं कि स्री राम को इतने वर्षों बाद जो आए हैं उनको कोई ऐसा फल ना मिल जाए जो की कड़वा हो तो इसलिए सारे चकने के बाद ही माने खिलाए इस सबसे उनकी भक्ति भावना से प्रशन होके स्री राम जी उनको मोक्ष का प्रदान करते हैं और वो वहीं पे अगनी में जल के अपने मोक्ष को चली जाती हैं तो मा के इस कठिन त्याक तपश्या एक लंबी मतलब बहुत लंबी समय तक यह करना पड़ा था उसी तरह हमारे स्री राम को भी रामलला को आने कि मैं भी 500 साल लग गये तो 500 साल बाद रामलला आए हैं उसके लिए आप सभी को ठेर सारी बहुत बहुत बढ़ाई और आई होब की सबने दिपावली बहुत अच्छे से मनाई होगी हमने भी मानाई है तो छोटी सी दिपावली के अपनी पुंचलक्या और उसके बाद ब्लॉग को करेंगे यहीं पर खतम गाई तो आप ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बत कि बाई, परद एढ़ा करेंगे यहीं रिर से मनाई हैं आप ब्लॉग क 캬स सरह को कारूर तो इंगां कैसे इज 듣 सकत् पुंचलक्या कासी मनाई हो न और बहुत पेस्ट बहुत बहुत की सेफिख़।